सलाम एवरीवन, मेरा नाम sidra रजब है और मैं बाय प्रोफेशन टीचर हूँ। हमारे एक टीचर थे, बहुत अच्छी तरह से एक प्लानर को डिफ़ाइन करते थे। मुझे अक्सर उनकी ये बात हिट करती है, इस वजह से मैंने इस टॉपिक को छेड़ा है। It's a huge thing inside. अगर हम इसको खंगालेंगे थोड़ा सा तो आपको भी अंदाज़ा होगा कि हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा इस एक इशू के इर्द गिर्द भी घूमती है। वो एक प्लानर को ऐसे डिफ़ाइन करते हैं कि वो बैठता है ना तो वो ये सोचता है कि टेबल सीधा नहीं है, टेबल सीधा कर लेता हूँ, और ये नोटबुक जिस पर मैं लिखने लगा हूँ इसमें तो पेजेस ही कम है क्योंकि मुझे बहुत लिखना है, तो मुझे नोटबुक को चेंज कर लेना चाहिए। वो उठेगा, नोटबुक चेंज करेगा, अचानक उसे लगेगा पेंसिल का सिक्का ठीक नहीं है, पेंसिल शार्प कर लेता हूँ। जैसे ही वो पेंसिल शार्प करने के बारे में सोचेगा, एकदम उसके दिमाग में ख्याल आएगा पेंसिल स्लो लिखती है, why shouldn't I use a pen instead of pencil. फिर वो पेन ढूंढ के लाएगा और उसके बाद एक लंबी लिस्ट को अपने ब्रेन में इंडेक्स करेगा, सोचेगा मैं कौन सा टॉपिक पहले शुरू करूँ, कहाँ से शुरू करूँ, कैसे पढ़ाई शुरू करूँ, और फिर काफ़ी देर उस किताब के पेजेस को खंगालने के बाद वो एक फ़ैसला करता है। वो एक अच्छा साफ़ सुथरा पेपर लेता है जिसे वो अपनी उसी कॉपी में से फाड़ देता है और उसके ऊपर वो एक प्लान तैयार करता है। और वो प्लान हंड्रेड परसेंट उसके उस वक्त करने से रिलेटेड नहीं होता। That belongs to tomorrow. वो कल जिसके बारे में वो प्लान करता है वो फॉर श्योर कभी भी नहीं आती। बिल्कुल ये मिसाल अपने और मेरे ऊपर फिट कर लें। हम लोग टफेस्ट टाइम ऑफ लाइफ ये सोचते हुए गुजारते हैं कि it will be over one day, और जब हम ये रियलाइज़ करते हैं कि ये नहीं जाएगा, कुछ तो करना होगा, फिर हम एक साफ़ सुथरा पेपर लेते हैं जो कि कल से रिलेटेड होता है और उसको हम प्लान करते हैं। वो कल कभी नहीं आती। करने का काम ये है कि जो भी प्लान करे वो अब से रिलेटेड हो, थकने की हद तक ब्रेन रिटायर हो जाए तब उसकी जान छोड़ें, तो फिर वो आज गुजारने के बाद कल जो आएगी ना वो भी डीमोटिवेशन से भरी होगी, क्योंकि पीछे बहुत गैप है ना, नहीं किया कभी कुछ। मैं इतनी डिटेल से इसलिए बता रही हूँ कि मैं पर्सनली इस फेज़ को बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। I personally have passed many years while just thinking about the life, क्या बनेगा, और फिर आखिरकार एक पेपर और फिर एक कल। वो कल कभी नहीं आती। वो आज अगर मैं स्पेंड करूँगी तो कल फिर से मुझे डीमोटिवेट करेगी। मुझे अपनी ही शक्ल देखकर सबसे पहला ख्याल क्या आएगा कि I have wasted a long time. यानी उस कल के बावजूद हर रोज़ एक डीमोटिवेशन मेरा पीछा करेगी। मैं अपनी बात करूँगी, अपने वीडियो को मैं हमेशा प्रैक्टिकली मोटिवेटेड रेडी करती हूँ। मैं अपना कंटेंट राइट अप करके फिर उसको आपके सामने एग्जिबिट करती हूँ। मैंने कई साल जस्ट वेस्ट किए in planning, in thinking and planning, thinking planning. मैं ख़ुद को वीक प्रूव करती सामने वाले के सामने और सामने वाले के ठीक होने का इंतज़ार करती रहती कि एक वक्त आएगा जब ये मुझे अंडरस्टैंड करने लगेगा या वो जो सिचुएशन मेरे लिए क्रिएटेड है वो ठीक होने लगेगी।
अब मैं ये सब सोचती हूँ तो मुझे बहुत हंसी आती है। हमें ना पता नहीं होता कि ज़िंदगी हमसे लीड रोल मांग रही है। ज़िंदगी हमें कह रही है फ्रंट पे आओ, सामने से लड़ो, खड़े हो जाओ। और हम लोग लीड रोल तो क्या, हमारे में इतनी करेज भी नहीं होती कि हम एक्स्ट्राज के अंदर भी नज़र आ जाए। हम शायद वो बाहर ही कहीं खड़े होते हैं किसी रोल के मिलने के इंतज़ार में। This is actually related to a planning state. So in my humble opinion, if you are having any inclination to plan about your life, you must be starting it right now. It should be belonging to the today of your life. कभी भी कोई प्लान कल पर मत डालें। ना तो हालात बदलेंगे, ना सामने वाला शख्स बदलेगा, बदलेंगे सिर्फ आप और मैं। जो बातें मैंने सीखी हैं, क्योंकि मैंने बहुत करीब से इस सारे फेज़ को देखा है, मैं उसको पॉइंट्स में आपके सामने एग्जिबिट करती हूँ। सबसे पहले खुद को खाली करना है, एम्प्टी करना है, अपनी रखी हुई इंफॉर्मेशन को ज़ीरो तसव्वुर करना है। I don't know anything. जब हम ये करेंगे फिर हम सीखने के लिए तैयार हैं। क्या सीखना है? सीखना ये है कि जो काम हम करना चाहते हैं वो किस तरीके से होगा तो बेस्ट होगा। यानी खेलने से पहले खेल के रूल्स को टोटली पढ़कर, रट कर, अपने अंदर उतार कर। Point number two and the final one is to play बिंदास, बिना डरे खेलना है। जब हम डर के, जब हम ये सोचते हैं ना हाय मैंने जीतना है या मुझे, मैंने बस ये इतने टाइम में करके दिखा देना है, वहीं से हमारा डाउनफॉल शुरू हो जाता है। समझ नहीं आती हमें, हम हर स्टेप पर बिदकेंगे, डरेंगे, कहीं फेल ना हो जाऊं, कहीं। आप ये सोचें, छोड़ दें ना, इस ख्याल को ही छोड़ दें कि मैंने जीतना है, कहाँ गया डर सारा। तब हम अपनी बेस्ट एनर्जीज़ के साथ अपनी अक्ल के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ सरकना मकसद है। This is life. Life वो फिल्म नहीं है जिसके पीछे म्यूज़िक भी है, उसमें एक सीन के बाद कपड़े भी चेंज हो गए, बेहतरीन आवाज़, बेहतरीन लोग, खूबसूरत, हर चीज़ अच्छी, perfect. This is not life. ज़िंदगी में शक्लें हैं अपनी, दूसरों की, बिहेवियर्स हैं, एडजस्टमेंट है, कॉम्प्रोमाइजेस हैं, सेक्रीफाइस है। So shortly and precisely, the only solution of our problem is to plan about today. और कितनी भी मुश्किल हो, उसका हल हो सकता है बहुत सारे लोगों के पास हो, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट सिर्फ वो शख्स करेगा जिसे उसकी ज़रूरत है। आपने देखा हॉस्पिटल में एक अटेंडेंट होता है और एक पेशेंट होता है। डॉक्टर के पास पेशेंट ही जाता है because he needs a doctor. बिल्कुल इसी तरह से आप और मैं जब एक ऐसी सिचुएशन में फंस गए जिसमें अब सिर्फ और सिर्फ हमारी एफर्ट ही हमें निकाल सकती है, तो why we are waiting for others, why we are depending on papers to plan. हमें उन पेपर्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है? हमें अपनी हड्डियों की ज़रूरत क्यों नहीं पड़ती जो इतने साल से हमने फालतू वक्त गुजार कर ज़ाया कर दिए हैं। Now it's a time to utilize us. So जाते जाते ये कहूँगी कि प्लानिंग इज़ एन इल्यूजन, ये मेरी पर्सनल राय है, कुछ भी नहीं है, वहम है।
क्योंकि ना तो हम फ्यूचर के बारे में प्लान कर सकते हैं, हमें पता ही नहीं है फ्यूचर का। हम सिर्फ और सिर्फ अपनी एनर्जीज़ को इतना रास्ता दे सकते हैं कि हम बेस्ट परफॉर्म करें और लीव द रिजल्ट्स। यानी सारा खेल सिर्फ एनर्जी का है, प्लानिंग का नहीं। प्लानिंग सिर्फ उतनी जितनी एनर्जी को हम यूटिलाइज़ करने वाले हैं। आप लोगों ने अपने कीमती वक्त में से मेरा वीडियो देखा, इसके लिए मैं तहे दिल से आपकी शुक्रगुजार हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सेंड करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आप मेरे वीडियोस के बारे में क्या सोचते हैं। और मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू रखते हैं। Thank you so much, goodbye.